हमारे साथ ऐसे एग्जाम्पल जुड़ चुके हैं महावीर सिंह राठौर जी, जिन्होंने Senior Translation Officer के पद पर ज्वाइन किया है और बहुत ही अच्छे एजुकेटेड व्यक्ति हैं। इनसे हम जानेंगे इनकी सक्सेस स्टोरी के बारे में। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर।
Thank you sir.
Sir, सबसे पहले अपने बारे में बताएँ।
सर अ, मेरा नाम महावीर सिंह है। मैं राजस्थान के जोधपुर ज़िले के छोटे से गाँव मानसागर डावरा से बिलॉन्ग करता हूँ। और मैंने 2015 में मैंने राजस्थान पुलिस को जॉइन किया था।
जी।
राजस्थान पुलिस में आरएसी अ, एक अलग आर्म्ड पुलिस है। उसको जो
राजस्थान armed constabulary.
Rajasthan armed constabulary, उसको जॉइन किया था मैंने।
जी।
उसके बाद अ, एसएससी की वैकेंसी आई थी, junior Hindi translator, senior Hindi translator की।
जी।
तो 2022 की जो परीक्षा थी उसमें मैं अपीयर हुआ था और उसमें मैंने 50 रैंक के साथ Senior Translation Officer अ, के पद पर मेरा चयन हुआ था और मैंने 9 अगस्त 2022 को अ, 2023 को सॉरी अ, भारतीय वायुसेना की 41 विंग जैसलमेर में मैंने जॉइन किया है स- अ, वरिष्ठ अनुवाद अधिकारी के पद पर।
जी सर, आपको बहुत बहुत बधाई उसके लिए।
Thank you sir.
RS RAC में कैसा रहा सफ़र आपका?
आरएसी में सर अच्छा रहा था। अ, जोधपुर में जो प्रथम बटालियन आरएसी उसी में मैंने जॉइन किया था और वहाँ पर हमारे कुछ मि- जैसे मित्र हैं हमारे काशीराम जी।
जी। जी। हुँ।
उन्होंने अ, वो भी अंग्रेज़ी में एमए थे और मैंने भी अंग्रेज़ी में एमए की थी बाद में। तो उन्होंने मुझे प्रेरित किया था सीनियर ये एसएससी में ट्रांसलेशन ऑफ़िसर की भर्ती आई थी है तो उसमें आप अपीयर होइए।
जी।
क्योंकि मैंने बीएड नहीं कर रखी थी, काशीराम जी ने बीएड कर रखी थी, तो वो लेक्चर के लिए लेक्चरर के लिए चले गए थे और मुझे इसके लिए प्रेरित किया उन्होंने।
जी। बहुत ज़्यादा प्रेरणादायक व्यक्ति हैं। उन्होंने पहले आरएसी में जॉइन किया था, उसके बाद सेकंड ग्रेड टीचर क्वालीफाई किया, उसके बाद फर्स्ट ग्रेड टीचर हैं।
जी सर।
हमारे प्रिय मित्र, उनके थ्रू आप हमसे जुड़े हैं।
जी।
काफ़ी अच्छा लगा आपसे मिलके। तो अपनी सफलता की कहानी के बारे में बताएँ सर, क्या आरएसी से ही आपने पढ़ना शुरू किया तो वहाँ कैसे टाइम निकाला, कितना टाइम दिया, क्या शेड्यूल था, वो हमें बताएँ?
सर आरएससी में मैंने प- पढ़ाई शुरू की थी। आरएससी में शेड्यूल तो अ सुबह पीटी होती है, उसके बाद में अ, वर्किंग होती है और कभी ड्यूटी होती है।
जी।
ड्यूटी हमेशा नहीं आती है लेकिन उसपे अ, ड्यूटी के टाइम से जो बचा हुआ टाइम होता है, जो हमारे मतलब अपने पास जो बचा हुआ टाइम होता है, उसी में से टाइम निकाल के मैंने पढ़ाई की थी और उसके लिए अ, नज़दीक में मेरी अ, लाइब्रेरी थी।
हुँ। जी। जी।
जो जो उस लाइब्रेरी को मैंने जॉइन कर रखा था, तो फ्री टाइम होता तब मैं लाइब्रेरी में चला जाता और वहाँ पर पढ़ाई करता और उसके बाद अ, पढ़ाई के साथ-साथ मैंने मॉक टेस्ट भी काफ़ी दिए थे, उससे भी काफ़ी हेल्प मिली थी और फिर परीक्षा में अपीयर हुआ था, तो फ़ायदा मिला था मुझे काफ़ी।
जी। तो इसमें ट्रांसलेशन ऑफ़िसर के लिए क्या होना चाहिए मतलब क्वालिफ़िकेशन में एमए में इंग्लिश और?
सर इसके लिए क्वालिफ़िकेशन में मतलब कुछ अ, इस तरह से है जैसे आपने एमए मिनिमम क्वालिफ़िकेशन इसकी एमए प्लस पीजीडीटी है।
जी।
ट्रांसलेशन में या तो आपका सर्टिफ़िकेट कोर्स होना चाहिए या फिर डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए। तो मैंने डिप्लोमा कोर्स किया था PGDT post graduation diploma in translation.
जी। जी।
और उसके बाद में योग्यता होती है जैसे एमए यदि आपने इंग्लिश में कर रखी है, तो फिर ग्रेजुएशन में आपका या तो हिंदी होना चाहिए या फिर हिंदी मीडियम होना चाहिए।
हुँ। जी।
और यदि आपने अंग्रेज़ी अ, नहीं एमए हिंदी में कर रखी है तो फिर ग्रेजुएशन में या तो इंग्लिश होना चाहिए या फिर इंग्लिश मीडियम होना चाहिए। उसके अलावा यदि अ, उसके अलावा यदि आप एमए किसी और सब्जेक्ट में कर रखी है, तो फिर ग्रेजुएशन में आपने हिंदी और इंग्लिश दोनों पढ़ा हुआ होना चाहिए।
एमए के हुँ।
ये इसकी योग्यता और है।
और एग्ज़ाम में क्या पूछा जाता है एसएससी का जो एग्ज़ाम होता है?
सर एसएससी एग्ज़ाम में अ, 2 स्तर पर परीक्षा होती है। तो पहले स्तर पर टियर 1 होता है, उसमें 100 सवाल अंग्रेज़ी के आते हैं, 100 हिंदी के सवाल आते हैं। जो ऑनलाइन मोड में एग्ज़ाम होता है, सीबीटी मोड में।
जी।
और टियर 2 में अ, डिस्क्रिप्टिव होता है, उसमें अपने को लिखना होता है। तो उसमें 4 प्रश्न आते हैं सर।
जी।
ये पहला प्रश्न आता है, एक पैसेज होता है हिंदी का, उसको अंग्रेज़ी में ट्रांसलेट करना होता है।
जी।
और दूसरा प्रश्न आता है एक हिंदी का अंग्रेज़ी का पैसेज होता है, उसको हिंदी ट्रांसलेट करना होता है।
जी।
और तीसरा प्रश्न होता है एक अंग्रेज़ी में निबंध लिखना होता है, इंग्लिश में।
जी। जी।
मतलब 4 ऑप्शन देते हैं, उसमें से एक पर लिखना होता है। और चौथा प्रश्न होता है हिंदी में निबंध लिखना, 4 ऑप्शन दिए हुए होते हैं, उसमें किसी एक ऑप्शन पर आपको हिंदी में निबंध लिखना है।
जी। जी, तो उसके बाद कोई इंटरव्यू वगैरह भी देना पड़ता है?
नहीं सर, इंटरव्यू नहीं होता है। 200 नंबर की टियर 1 होता है और 200 नंबर का टियर 2 होता है। कुल 400 नंबर में से फिर मेरिट बनती है।
जी, एज लिमिट क्या रहती है इसके लिए?
इसकी एज लिमिट सर जनरल कैटेगरी के लिए 30 साल है, उसके बाद में ओबीसी के लिए 3 साल की छूट है और एससी एसटी के लिए 5 साल की छूट है।
जी, अभी आपकी सैलरी कितनी बन रही है बेसिक पे के साथ?
बेसिक पे सर मेरा इसमें ये लेवल 7 की पोस्ट है और इसमें बेसिक पे है 44,900। तो जेड सिटी में इसकी सेवेंटी थाउजेंड बनेगी ग्रॉस पे।
जी।
और वाई सिटी में उससे चा, चार पाँच हज़ार रुपये ज़्यादा बनेंगे और एक्स सिटी में और ज़्यादा बनेंगे सर।
जी। क्या आपने कभी सोचा था कि ऐसे गाँव से उठेंगे एक दिन और एक ऑफिसर बनेंगे?
सर सोचा तो बिल्कुल, उम्मीद तो की थी, कोशिश जारी थी, फिर अ, एक समय पर जब भगवान ने सुन ली और कुछ मेहनत की थी तो उसका फ़ायदा भी मिल गया, मतलब रिज़ल्ट मिल गया।
क्या टारगेट यही था कि ट्रांसलेशन ऑफिसर बनना है?
सर टारगेट तो मेरे को अ, मेरे अज़ीज़ मित्र काशीराम जी जो हैं <clears throat> उन्होंने प्रेरित किया प्रेरित किया था मुझे इसके लिए और मैंने फिर अ, मन लगा के पढ़ाई भी की थी और फिर अ, जी-जान से कोशिश की तो फिर मिल गया सर।
जी। जी, आपकी उम्र कितनी हुई है?
सर मेरी उम्र अभी अ, 29 होने वाली है।
जी, क- शादी हो चुकी होगी?
जी सर, शादी हो चुकी है।
तो शादी के बाद भी इतना टाइम कैसे मिल पा रहा है? ऐसा बोला जाता है शादी के बाद तो लाइफ ही नहीं बचती है।
है लाइफ़ बिल्कुल बचती है सर, यदि आप समय निकालना चाहें और आपका अ, परिवार सपोर्ट करता हो आपको आराम से, तो फिर आप अम, आराम से समय निकाल सकते हैं।
जी, खेती करते होंगे आप, ग्रामीण क्षेत्र से जुड़े हुए हैं।
हाँ, बिल्कुल सर, ग्रामीण क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, खेती भी करते हैं। और खेती में हेल्प भी करते हैं, बिल्कुल सब कुछ होता है सर।
जी। तो कौन-सी बुक पढ़ते थे आप? क्या कौन-सी बुक प्रेफ़र करना चाहेंगे जो हिंदी ट्रांसलेटर या इंग्लिश ट्रांसलेशन ऑफिसर बनना चाहते हैं उनके लिए?
सर ट्रांसलेशन ऑफ़िसर के लिए मैं हिंदी के लिए मैंने पढ़ी थी सर अ, हरदेव बहारी की एक बुक आती है हिंदी के लिए, जिसमें हिंदी ग्रामर के लिए आती है, वो पढ़ी थी और उसके अलावा एक राजस्थान में राघव प्रकाश की बुक आती है।
जी। जी।
हिंदी के लिए, वो पढ़ी थी मैंने। उसके अलावा एक आदित्य पब्लिकेशन की भी बुक आती है हिंदी के लिए जिसमें उम, अ, शायद प्रीवियस ईयर पेपर्स भी होते हैं और मॉडल पेपर भी होते हैं।
जी।
तो उनसे काफ़ी हेल्प मिली थी और उसके अलावा अंग्रेज़ी में अ, आर्यन पब्लिकेशन की बुक आती है और उसके अलावा किरण पब्लिकेशन की प्रीवियस ईयर्स पेपर्स की एक बुक आती है, जो काफ़ी बड़ी है।
जी।
उसमें अ, पढ़ने के बाद मतलब अ, मॉडल पेपर म- वो मॉक टेस्ट देने के लिए आपको बहुत अच्छा सोर्स मिल जाता है और उसके अलावा मैंने टेक्स्ट बुक पे काफ़ी मॉक टेस्ट दिए थे, उनसे काफ़ी फ़ायदा मिला था सर।
जी। जी, बहुत अच्छा आपने बताया। हर साल वैकेंसी आती है?
हाँ सर, एसएससी की हर साल वैकेंसी आती है। कोरोना की वजह से 2021 में वैकेंसी नहीं आई थी, फिर 2022 में ही आई थी।
जी।
बाकी हर साल वैकेंसी आती है सर।
जो हमारे व्यूअर्स आपको देख रहे हैं उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैसेज देना मैं चाहूँगा सर, जैसे किसी भी काम को हम करते हैं तो मेहनत और लगन से करते रहें, उसमें जुटे रहें तो सफलता ज़रूर मिलती है आपको।
जी।
मतलब अ, बीच में आप नहीं छोड़ते हैं तो आपको सफलता ज़रूर मिलती है।
जी, काफ़ी लग अच्छा लगा सर आपसे मिलके।
जी स-
महावीर सिंह जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, आपने हमें 10 मिनट दिए, इसके लिए हम आपका तहे दिल से धन्यवाद करते हैं।
Thank you sir.
जी, धन्यवाद।
Thank you sir.